तो जय नमस्कार साथियों, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हूँ स्टूडेंट आज के इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी भी किसी भी कॉम्पिटेटिव Exam की तैयारी करें तो यकीन मानिए स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज की इस क्लास के अंदर अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले विश्व की नदियां से संबंधित टॉप 50 मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन के बारे में, जो कि आप सभी के आ, ऐसे बहुत सारे प्रश्न में आप सभी के Exam में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस क्लास को एंड तक देखिएगा, क्योंकि आप सभी के नदी से बनने वाले उन सारे प्रश्नों का संग्रह आज के इस क्लास में लिया गया, जहां से कि आप सभी के एग्जामिनर आप सभी से प्रश्न पूछ सकता है। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं आप सभी के पहले प्रश्न के साथ कि आप सभी का पहला प्रश्न क्या दिया गया। ध्यान दीजिएगा, पहले प्रश्न को बात करते हैं तो पहला प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है। जल की आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी की बात करते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अमेजन इज राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी की बात करते हैं तो अमेजन हो जाती है। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं, आप सभी का अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है। निम्न में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो आ, दूसरा का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि राइन। राइन नदी आप सभी का option number D is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। अगला प्रश्न कि वोल्गा नदी कहाँ गिरती है? तो वोल्गा नदी की बात करते हैं तो ये गिरती है आप सभी के कैस्पियन सागर में। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न है कि किस सभ्यता को नील नदी का वरदान कहा जाता है? किस सभ्यता को नील नदी का वरदान कहा जाता है? तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मिस्र की सभ्यता। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं, आप सभी का फाइव नंबर प्रश्न है कि यूरोप की कौन सी नदी कोयला नदी के नाम से जाना जाता है? कोयला कह रहा है कि यूरोप की कौन सी नदी कोयला नदी के नाम से जानी जाती है?
तो फाइव का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि राइन, राइन नदी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट, उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो सिक्स का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि राइन नदी। राइन नदी विश्व की सब एकलौती ऐसी नदी है जो कि व्यापारियों के लिए सबसे व्यस्त यानी कि बिजी नदियों में से एक है। और ऐसे प्रश्न आपसे कि Exam में स्टूडेंट बार बार पूछे जाते देखने को मिल जाते, ठीक है ना। तो आप लोग इस क्लास को एंड तक देखिएगा क्योंकि आज की क्लास आप सभी के लिए रामबाण की तरह सिद्ध होने वाला है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न है कि यूरोप की सबसे लंबी नदी है। तो यूरोप की सबसे लंबी नदी की बात करते हैं कि यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वोल्गा। वोल्गा जो हो जाएगी आप सभी के यूरोप की सबसे लंबी नदियों में से एक हो जाएगी वोल्गा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का एट नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन सी विषुवत रेखा को दो बार दो बार पार करती है? निम्नलिखित में से आ, कौन सी नदी विषुवत रेखा को दो बार पार करती है? तो एट का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि जायरे। जायरे आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा option number A question number आठ का। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न है नाइन नंबर यहाँ पर पूछा जा रहा है कि पराना तथा पराग्वे नदी के संगम के पश्चात इसका सम्मिलित नाम हो जाता है। यानी कि जब ये नदी मिलती है, जब एक दूसरे से मिलन होता है तो इसका जो संगम का जो नाम होता है वो क्या हो जाएगा? तो नाइन का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि लाप लाप लाटा लाप लाटा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते करें कि निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम भूमध्य रेखा के समीप से होता है? करें कि निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम भूमध्य रेखा से आ, समीप होता है? तो नाइन आ, तो टेन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि नील नदी। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का ग्यारह नंबर प्रश्न है कि विश्व की सर्वाधिक विश्वघाती नदी किसको कहा जाता है? तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि होंगवे हो जाएगा, होंग हो। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न पूछा जा रहा है बारह नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी मकर रेखा आ, मकर रेखा से दो बार गुजरती है? तो ऐसी कौन सी नदी है जो कि मकर रेखा से दो बार गुजरती है? तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि लिम्पोपो, लिम्पोपो हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का तेरह नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। करे कि किस नदी को, किस नदी को यूरोपीय, किस नदी को यूरोपीय व्यापार की जीवन रेखा कहा जाता है? किस नदी को यूरोपीय व्यापार की जन्म रेखा कहा जाता है? तो तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि राइन नदी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा राइन नदी। चलिए अगला प्रश्न चौदह नंबर की महाबली गंगा किस नदी की सबसे बड़ी नदी है? महाबली गंगा किस देश की सबसे बड़ी नदी है? तो श्रीलंका आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं कि बांग्लादेश में किस नदी को पद्मा के नाम से पुकारा जाता है? बांग्लादेश में किस नदी को पद्मा के नाम से पुकारा जाता है? <clears throat> तो पंद्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि गंगा को, गंगा ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर बात करते हैं सोलह नंबर की महान एशियाई नदी मेकोंग निम्नलिखित देशों में से किसे होकर नहीं बहती है? निम्नलिखित में से किससे होकर नहीं बहती है? तो सोलह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि मलेशिया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा मलेशिया। चलिए अगला प्रश्न कि निम्नलिखित में से किस नदी को तेल तेल नदी के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से किस नदी को तेल नदी के नाम से जाना जाता है? तो सत्रह का हो जाएगा आप सभी का बी यानी कि नाइजर, नाइजर, नाइजर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का अठारह नंबर प्रश्न की रूस की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है। रूस की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी है?
तो 18 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि वोल्गा हो जाएगा। लाल नदी रेड रिवर किस देश में बहती है? तो वियतनाम हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एशिया की विशाल नदी मेकांग निम्नलिखित देशों में से किसमें नहीं बहती है? तो आ, मलेशिया में नहीं बहती है। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सिन नदी कहाँ बहती है? तो 21 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि फ्रांस में बहती है। अगला प्रश्न है कि नदी जो समुद्र में मिलने से पूर्व एक विस्तृत मरुस्थल से गुजरती है वह है, यानी कि नदी जो समुद्र में मिलने से पहले पूर्व एक विस्तृत मरुस्थल से गुजरती है उसका क्या नाम है? तो वो हो जाती है आप सभी के कोरो कोलोरेडो, कोलोरेडो हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न है कि नील नदी कहाँ गिरती है? तो नील नदी के नाम की बात करते हैं नील नदी के, तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि भूमध्य सागर में गिरती है। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं आप सभी का 24 नंबर प्रश्न है कि जॉर्डन नदी कहाँ गिरती है? तो जॉर्डन नदी की बात करते हैं तो 24 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मृत सागर में। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा मृत सागर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं कि होंगहो नदी किसमें गिरती है? तो 25 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पीला सागर में। चलिए अगला प्रश्न है कौन सी यूरोपीय नदी ब्लैक फॉरेस्ट से निकलकर काला सागर में गिरती है? कौन सी यूरोपीय नदी ब्लैक फॉरेस्ट से निकलकर काला सागर में गिरती है? तो 26 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि ओडर, ओडर हो जाएगा, ओडर ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं आप सभी का 27 नंबर प्रश्न है कि ओब नदी किसमें गिरती है? तो ओब नदी की बात करते हैं तो आप सभी के बाल्टिक सागर में गिरती है, बाल्टिक सागर ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं 28 नंबर प्रश्न है कि मिसिसिपी और मिसौरी है, मिसिसिपी और मिसौरी है। तो 28 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि दो राज्य हो जाएगी। अगला प्रश्न है किस नदी को चीन का शोक नदी कहा जाता है? किस नदी को चीन का शोक नदी कहा जाता है? तो होंगहो कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है कि कैस्पियन सागर में आ, कौन सी नदी गिरती है? तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि होंग आ, ओल्गा ओल्गा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सर और आमू नदियाँ गिरती है तो आ, अरल सागर में गिरती है। लंबाई के घटते क्रम में विश्व की तीसरी सबसे लंबी नदी हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी है नील, अमेजन, मिस, मिसौरी और मिसिसिपी, ये नदियां हैं ना। यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो चुका है, यहाँ पर आप सभी इसको कर लीजिएगा। कहाँ गया क्वेश्चन 28 नंबर, तो ये दो नदियां हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, न कि ऑप्शन नंबर डी हो, बी हो जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा उसको करेक्ट कर लीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का 33 नंबर प्रश्न है कि एशिया की निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण को प्रवाहित होती है? तो ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, साल्विन हो जाएगा। अगला प्रश्न, विश्व की सबसे चौड़ी नदी, विश्व की सबसे चौड़ी नदी की बात करें तो, तो अमेजन हो जाएगी। अगला प्रश्न, विश्व की सबसे लंबी नदी, तो विश्व की सबसे लंबी नदी की बात करते हैं तो 35 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि नील नदी हो जाएगी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश में आ, में से यूफ्रेटस व टिगरिस नदी बहती है? तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि इराक हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश नील नदी द्वारा अप्रवाहित नहीं होता है? तो 37 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि चाण हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन सी सबसे लंबी नदी है? तो अमेज सॉरी आप सभी का हाँ अमेजन हो जाएगी ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का 39 नंबर की दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी, दक्षिण अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी की बात करें तो अमेजन हो जाएगी। अगला प्रश्न कि उस देश को इंगित करे जहां से ब्रह्मपुत्र नदी नहीं गुजरती है, तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि म्यांमार हो जाएगा। तो आज के इस क्लास को स्टूडेंट यहीं तक इन करते। आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपसे क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.